मेरे प्यारे देश्वासियों, अभी हम हमारे कोरोना वारियस के चर्चा का नहीं देए। पिछले डेड़ सालों में हमने उनका खूब समर पर परिशम देखा है। लेकिन इस लड़ाई में बहुत बड़ी भूमी का देश के कई खेत्रों के अनेक वारियस की भी है। आप सोचिए हमारे देश पर इतना बड़ा संकट आया, इसका असर देश की हर एक व्यवस्ता पर पड़ा। कृशी व्यवस्ता ने खुद को इस हमले से काफी हद तक सुरक्षित रखा। सुरक्षित ही नहीं रखा, बलकि प्रगती भी की, आगे भी बढ़ी। क्या आपको पता है किस महामारी में भी हमारे किसानों ने रिकॉर्ड उत्पादन किया है। आज इस संकटकान में 80 करोड गरीबों को मुप्त राशन उपलब्द कराये जा रहा है। थाकि गरीब के घर में भी कभी ऐसा दिन ना आए जब चूला न जले। साथियों आज हमारे देश के किसान कई शेत्रों में नई व्यवस्ताओं का लाब उठाकर कमाल कर रहे हैं। जैसे की अगरतला के किसानों को ही लीजिये, ये किसान बहुत अच्छे कठल की पैदावर करते हैं। इनकी मांग देश विदेश में हो सकती हैं। इसलिए इस पार अगर तला के किसानों के कठल रेल के जरिये गुहाटी तक लाए जाए गुहाटी सब ये कठल लंदन बेजे जा रहे हैं ऐसे ही आपने बिहार की शाही लीची के नाम भी सुना होगा 2018 में सरकार ने शाही लीची को GI टेक भी दिया था ताकि इसकी पहचान मजबूत हो और किसानों को जादा फायदा हो इस बार बिहार की ये शाही लीची भी हवाई मार्ग से लंदन बेजी गई हैं पूरब से पस्चिम उत्तर से दक्षिन हमारा देश ऐसे ही अनूठे स्वाद और उत्पादों से भरा बड़ा है दक्षिन भारत में विजे नगरम के आम के बारे में आपने जरूर सुना होगा अब भलाए आम कौन नहीं खाना चाहेगा इसलिए अब किसान रेल सेंक्रो टन विजे नगरम आम दिल्ली पहुँचा रही है दिल्ली और उत्तर भारत के लोगों को विजे नगरम आम खाने को मिलेगा और विजे नगरम के किसानों को अच्छी कमाई होगी किसान रेल अब तक करीब करीब दो लाग टन उपज का परिवहन कर चुकी है अब किसान बहुत कम किमत पर फल सबजियां अनाज देश के दूसरे सुदूर हिस्वों में भेज पा रहा है